एक तर फ्लोप डाउन चाले रहेल छे अने तेमा मुश्लिमों पावित्र रमजन मास आवी रहेल छे त्यार यहाँ पावित्र मास माप्र मुश्लिम बिरादर कोरोना थी सुरक्सित रहे ते माटे आर्फुर्ट जिलने तमाम इमामसाहीब द्वारा रमजान मासमापण मस्जीदों बंद रहएशे कोई पर जाती सम्मू नमास अही नहीत था से तेवी जाहिराद करी हती आज एरार्फूर्चीरण पोलीस वड़ासरी बल्राम मिनाई जेदपुन इमाम साहिब साथे रम्जन मुद्ध चरचा करी हती और कोरोना वायरस नी महामारी नाइन चरचा करी हती साथे इमाम साहिब तमा मुस्लीम बिरादरों अपिल करी हती के आ मास दर्मयान तेव पोतारा गरमाज रही और रमजानी नमाज गरमाज पड़े साथ रमजानी तरावीन नमाज पर गर्रे रही ने अधागरे देवे अपिल जेत्पुन सेयद रफिक पाववे तमाम मुस्लिम बिरादरों गरी हती साथ रमजान मास दर्मयान पर मस्जीद बंद रहे से तेवी पर जाहिरात करी हाती रमजान मास दर्मयान मुश्लीम बिरादरों तमाम दिवस दर्मयान गर्रेज रहे आवनारा दिपसो माँ पवित्र रमजान मास चालू थवानू छे अने अनुसंदा ने अमें आखा जिल्ला ना तमाम अधिकारियोंने सुचना आपी छे के तमाम विस्तारों माजे ये मुसलिम विरादरों छे ये मने साथे मिटिंगों करी अने जे धार्मिक लीडर्स छे ए अनुसंदाने कोई पन भार ना निकले, कोई नमाज पड़वा माटे भार ना आवे, एवी अपील करवानी, अने मने केता हर्ष छे कि यहां जेदपूर सिटी नी अंदर पन यहां मुख्य मैमाम साहब छे, जेनी हेटरल बद्धीज मस्जीद आवे छे, यहां साते पन मारी म जाननी, उजवनी करवानी छे, अने आखो नाखो समाज मने सेकार आपे छे, और इस महामारी और इस कोरना वाइरेस की बीमारी को ध्यान में रखते हुए, जो राचकोट के एसपी साहब ने हमें जो बाते बताई है, में तमाम लोगों तक जुमा मस्जीद के इमाम होने की हैसियत से, तमाम लोगों तक उनके उस फर्मान को पहुचा रहा हूं, बताया गया है इस पी साहब की जानीव से, कि रमजान मुबारक के मौके पर तमाम मुसल्मान लोगों को अपने अपने घरों पर रहकर खुदा की अबादत करनी है, याद रहे लोगों के अबादत करन के लिए मस्जित शर्त नहीं है, जहां भी सचे दिल से खुदा वह दहुला शरीक को याद करोगे, वहीं तुमारी दूआ कुबूल हो जाती है, और आज इस कॉर्ना वाइरस की बीमारी में, एक मेरी तरफ से भी मौदबाना अपील है, गुजारिश है, कि लोगों रमजान मुबारक के मौकें पर आप हजरात को अपने घरों से हालते रोजा में भी बाहर नहीं निकलना है, और रोजा खुलने के बाद भी अपने घरों से बाहर नहीं निकलना है, यहां तक कि रही तरावी की नमाज का, तो वो तरावी की नमाज भी अपने अपने घरों पर रहकर अदा करनी है याद रखो ये वक्त ऐसा नाज़ुक वक्त है कि इस नाज़ुक वक्त में आप अपने का अपने बच्चों का अपने घर वालों का अपने रिश्टेदारों का अपने परोसियों का और अपने इस शहर जेतपूर का एक तुम पर जिम्मेदारी है कि उसको बचा आना, खुदा का शुक्र है कि हमारे इस जितपूर शहर में वो बिमारी नहीं आई है और हम खुदा से दौा भी करते हैं कि इस शहर में ना आए और जहां कहीं भी ये बिमारी है, पूरे मुल्क में अल्लह तबारको ताला से दौा है कि वो दूर हो जाए